विश्वे हिंदू परिशत के राजस्तान छेत्रिय मंत्री सुरेश उपाध्याई ने बांगलादेश में भरती हिंसा और अराजक्ता को लेकर गंभीर चिंता व्यक्त की है उन्होंने बताए कि बांगलादेश में प्रधान मंत्री की इस्तिफे और देश छोड़ने के बाद वहां के इस्तिती अत्यंत खराब हो गई है कानून व्यवस्ता लगबग निश्क्रिय हो चुकी है जिससे आतंकवादी और जिहादी तत्वों को खुली छूट मिल गई है इन्ही तमाम उद्दों पर जंता दर्बान ने विश्वे हिंदू परिशत के छेतरीय मंत्री सुरेश उपाध्याई से खास बाचित की है हमारे परोस में हुआ और उससे पहले हम श्री लंका में ये चीज देख चुके हैं और पाकिस्तान भी लगबग लगबग इसी दोर से गुजर रहा है हमारे तीनों ही परोसियों के साथ में इस प्रकार की चीज़े हो रही है तो क्या अब वो वक्त आ गया है जब हमें साफधान हो जाना चाहिए और सेक्यूरिटी मेजर्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए आपका प्रस्ण एकदम ठीक है और प्रस्ण का उत्तर भी आपने दे दिया है जो आप कह रहा है मैं उससे सहमत हूँ यहां की सरकार को जाकरत रहना ही चाहिए जो विदेशी सामराजवादी सक्तियों के जो सड्यंत रहे हैं उनको सरकार को देखना चाहिए सायद मुझे ऐसा लगता है कि बंगला देश की सरकार इस सर्डेंटर को नहीं समझ पाई सायद कहीं कहीं उनकी लेकनेस रही कि उस अंदर चनने बाले सर्डेंटर को समझ नहीं पाए और वहां की प्रदानमंती सब लोग अचानक हो गया बारत सरकार से ऐसी अफेक्शन ही है हमारी बारत सरकार की मजबूस सरकार है और कई अस्वल प्रयोग हुए हुए है उनको अस्वल भी किया है लेकिन और भी सावदार रहने क्या हो सकता है यह सरकार का काम है जो भी सरकार चुनी हुई सरकार यह उनका काम है जनता का काम है चुनी हुई सरकार देना उसके बदले में हमारी रक्षा ब्यक्तिकत रक्षा देशी रक्षा समाज की रक्षा करने का काम उनको हमसोफते हैं यह सरकार का काम है पांच साल में एक वार हमने उनको बता दिया लेकिन जनता चुपचाप बैठी रहेगी यह भी ठ स्टेंद कारी सक्तियों से साफधार रहना चाहिए और इनको जो सहयोग करने वाले लोग हैं वो कौन हैं विवपारी हैं करमचारी हैं नेता हैं या और कोई हैं या किसी भी धरम और संपरदाई के हैं ऐसे देश द्रुईयों की पैचान करके उनके खिलाब सरकार को कारवाई करने चाहिए और समाज को जागरत हो करके खड़े हो करके इन सक्तियों के साथ मकाबला करने के अपनी त्यारी करने चाहिए क्या आपको लगता है कि जितना ज्यादा बाहरी देशों का हस्तक्षिप करने चाहिए कि अब भारत सरकार को सोचना चाहिए कि बाहरी हस्तक्षिप कम से कम हो देखिए यह राजडेतिक प्रस्ण है उन्होंने क्या बोला क्या नी बोला हम अपनी संस्कृति का एक जो सब घर चोट गाउं से लेकर के शेर तक है गर के अंदर की गरीवी गरेवे गर के अंदर बाईयों का जगड़ा पति पतिनी का जगड़ा घर में खाना बना के नहीं बना आज हम भूके रहें सारे घर के परदे के अंदर रहते हैं जब घर से बाहर निकलते हैं तो हम परिवार की चिंता करके सब एक जुट हो के बोल है यहां हम रोज लड़ेंगे रोज देखेंगे किसी दलके हो लेकिन भारतवर से बाहर जा करके हम देश के खिलाब जो विश्य देश के खिलाब जा सकता है ऐसा नहीं बोलते और इसके लिए मैं सबसे बढ़िया उधारन जो मानता हूँ इजराइल का मानता हूँ इजराइल हम आपस पर लड़ते रहेंगे सत्ता किसकी आएगी किसकी जाएगी तो ऐसे कुछ बिंदू हो सकते हैं जिने पर सत्ता और विपक्ष का यह कहीं सोच होना चाहिए ऐसा विश्चुन्दू पर सत्का मानना है राहुल गांधी क्या बोलते क्या जवाब देनस पर में टिपड़ी नहीं करने ऊप एक सवाल और ये भी बनता है कि जिस प्रकार से बांगलादेश का उधारन हो गया हो या पाकिस्तान का उधारन हो या श्रिलंका का उधारन हो भारत के परिपेक्ष में घर हम बात करें तो बहले ही वो किसान आंदोलन हो, CA के खिलाफ आंदोलन हो, NRC के खिलाफ जो आंदोलन हुआ, कहीं न कहीं क्या विश्विंदू परिशत का इशारा इन ही ताकतों की और है, जो भारत के अंदर रहे कर इतने बड़े पैमाने पर आंदोलन करते हैं वर्ष बर हम कारकरता करते रहते हैं, पूरा समय देके काम करने वाले कारकरता हैं, उसके लिए बेविन्न प्रकार की कारकर्म करते हैं, रोज-रोज की घटनाओं को देखना, उनके अंसार कोई एजेंट बनाना ऐसी सुन्द परसर की कारिपदती नहीं है, इस देश के लिए चिंता करने वाला यहां का मूल हिंदू समाज है, वो संगटित, निर्दोस, चुआ चूट की बुराई से दूर, व्रस्ताचार की बुराई से दूर, इस देश को भारत माता कहने वाला समाज, जिस दिन मजबूत खड़ा हो जाएगा, संगटित हो जाएगा, उजिने सारे जो प्रद्र से दिखाई देते हैं, वो अपने आप बदल जाएगे, अभी जो वक्फ वोट का जो विवाद चला पड़ा है, क्या लगता है आपको कि इस प्रकार के विवाद हमारे देश में होने चीए, या अब समय आ गया है कि अब इनका निप्टारा हो जाना चीए जड़ समय था, देखिए, 636 में जब पहली बाद आकमण हुआ, तब से लेके अभी तख, कई प्रकार की कमियां, बुराई, समाज में परिवर्तन हुए, और जो जो खराब परिवर्तन हुए, जो जो समाज के लिए ठीक नहीं, वो सब ठीक होना चाहिए, ज़र चुआ चूट, हमारे याँ नहीं थी, जाती हमारे याँ नहीं थी, करम के आदार पर हमारी भारती, संस्कृती भारती बिसेस्ता है, लेकिन इन, जाती भी आगई, जात के आदार पर छोटे बड़े भी हो गए, यह किसी भी सास्त्र में नहीं लिखा है, वो सब ठीक होने चाहिए, उसी प्रकार, जो नियम बने हैं, सम्मिदान में जो कमिया हुई हैं, उनको ठीक करना चाहिए, जैसे धारा 370, जैसे भी आटकी दोटना चाहिए, यहासे बहुत सारे बिंदू हो सकते, और, हम तो कह रहे हैं, का हंड़ भारत बननना चाहिए, अखंड भारत की कलपना में, भारत बिस्वंद्वर सकतित हैं, यह पाकिस्तान में भारतो बसका सासन होना चाहिए, जो हमारी भारतिय संस्कृति है, उस संस्कृति को मानने संस्कृति के आदार पर आज भी बंगला देश हमारे साथ जुड़ा हुआ है, भारतिय संस्कृति के आदार पर पाकिस्तान हमारे साथ जुड़ा हुआ है, आज बंगला देश में डाकेशवरी मा था, कभी हमारे मंद पूरा भाग है वह एक पुरें पखंड भारत बनना चाहिए सासन विवस्ता अलाग हो सकती है उसमें अधिकार करने बाला बतली है पर मूल रूप से हमारे पूर्बज एक ही है हम इस्यन सकर्थी को मानने वाले हैं इसलिए हमें किसी उपासरा पत्तती से बिस्वन कर सको कोई बिरूद नहीं है लेकिन देश हित पहले सर्वो पर है लेकिन कुछ लोग देश हित से ज़्यादा कुछ अपने संपर्दाई को अपनी पूजा पत्तती को बरीता देते हैं वहां बिरूद है हमारा इस प्रकार बांगला देश में जो घटना कराम हुआ उसके बाद अब हिंदू समाज को जागरत हो जाना चाहिए और अब समय आ गया है क्योंकि कहीं न कहीं इस प्रकार की जो ताक्ते हैं वो भारत में भी धीरे-धीरे सक्री हो रही हैं भले किसी भी आंदुलन की यहां ब सन भले किसी भी पार्टी का हो लेकिन देश हित हमेशा पहले नंबर पर आना चाहिए और अगर देश हित पहले नंबर पर आएगा तो जो भी उधारन हमारे अडोस पडोस में देख रहे हैं भली वो बांगला देश और श्री लंका हो या फिर पाकिस्तान हो इस प्रकार के उधारन हमारे देश में ना तो देखने को मिलेंगे और ना ही कोई इस बारे में सोचेगा अगर हम देश हित के बारे में सबसे पहले सोचेगे सेहोगी केमरमेन अजय के साथ उमंगमा थुर जनता तरफार